नमस्कार साथियों, SANSKRITI IAS के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर। आज हम बात करने वाले हैं चंद्रयान-3 के बारे में। चंद्रयान-3 ही नहीं बल्कि हम चंद्रयान-2 से इसका तुलनात्मक अध्ययन करेंगे कि दोनों में क्या डिफरेंसेस थे और चंद्रयान-3 हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ हम यह भी जानेंगे कि प्रधानमंत्री ने ट्वीट करके क्या कहा है। तो चंद्रयान-3 सफलतापूर्वक यहाँ से टेक ऑफ कर चुका है, अर्थात यहाँ से लॉन्च हो चुका है। अब इसे जो निर्धारित समय है 41 डेज़ के आसपास, उस समय में ये जा करके इसको जो उत्तरदायित्व दिया गया है उन सभी कार्यों को करेगा। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं और देख लेते हैं क्या-क्या बातें हमें समझनी है। चंद्रयान-3 के बारे में हम बात कर रहे हैं। Chandrayaan-3 takes off how the moon mission compares with 2019, जो चंद्रयान-2 था उससे हम कंपेयर करने की बात कर रहे हैं। ये प्रकाशित हुई है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, यह द इंडियन एक्सप्रेस में खबर प्रकाशित हुई है। यहाँ पर देखें, अभी चर्चा में इसलिए है कि चंद्रयान-3 सफलतापूर्वक लॉन्च हो चुका है, कल ही ये लॉन्च हुआ है। भारत का यह तीसरा चंद्र मिशन है, अर्थात चंद्रमा का अध्ययन करने से संबंधित भारत का यह तीसरा मिशन है। ये आप देख रहे हैं, प्रधानमंत्री ने ट्वीट करके इसको लेकर के कहा कि ये जो हमने आ, किया है, अर्थात हमारी जो स्पेस एजेंसी ने ये कार्य किया है, दरअसल यह भारत के इतिहास में एक मील का पत्थर साबित होगा। साथ ही साथ जो ये नेशन का, अर्थात हमारे राष्ट्र का जो सपना है, उन सभी राष्ट्र के सपनों को ये पूरा करेगा। स्वाभाविक सी बात है कि प्रधानमंत्री ने जो ट्वीट किया है और जो ISRO अपना मिशन लेकर के चल रहा है, अंतरिक्ष के क्षेत्र में भारत की ये बहुत बड़ी उपलब्धि साबित होगी। आई होप और सभी इस बात को लेकर के आसान्वित हैं कि यह अपने उद्देश्यों को पूरा करेगा। तो यहाँ पर अब इससे संबंधित बातों को समझने के बाद यहाँ देखना ये है कि चंद्रयान जो 3 है इसके बारे में क्या-क्या बातें हम जानने वाले हैं। तो इसे लॉन्च किया गया है श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। ये अक्सर पूछा जाता है प्रारंभिक परीक्षा में। ये जो श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन केंद्र है, इसके बारे में कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं। तो एक तो ये चीज़, जो लॉन्च व्हीकल है ये मार्क 3 है। लॉन्च व्हीकल का मतलब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो, जो इसको ले जाने वाला है उसको हम लॉन्च व्हीकल कह रहे हैं, अर्थात जिसके द्वारा इसे लॉन्च किया जा रहा है। ठीक है, साथ ही साथ अब यहाँ पर बात की जा रही है कि मिशन के तीन प्रमुख मॉड्यूल हैं, अर्थात तीन हिस्से आप देख सकते हैं। तीन हिस्से कौन-कौन से हैं? प्रणोदन मॉड्यूल की बात की जाएगी, लैंडर की बात की जाएगी और रोवर की बात की जाएगी। तीनों को हमें समझना जरूरी है। तो जो प्रणोदन मॉड्यूल है अर्थात यहाँ पर हम देखेंगे इसके बाद लैंडर और रोवर को चंद्रमा की कक्षा तक ले जाने का कार्य करेगा। अर्थात ये पूरे की बात की जा रही है। जो यहाँ पर आप ये देख रहे हैं इसका जो अगला हिस्सा है, यही हिस्सा ये अलग-अलग चरणों में जो इसमें फ्यूल इस्तेमाल किए गए हैं और ये जो ले जाने वाला है, जो हमने कहा कि मार्क थ्री ई लेकर के जाएगा, ले जाने के बाद ये चरणबद्ध तरीके से ये अलग हो जाएगा। ये हिस्सा अंततः जो यहाँ पर पेलोड लेकर के जा रहा है, जो सब कुछ इक्विपमेंट लेकर के जा रहा है, वहाँ जहाँ पर इसको स्थापित करना है, जैसे कि मैंने कहा कि लैंडर और रोवर उनको चंद्रमा की कक्षा तक ले जा कर के वहाँ स्थापित करने का काम करेगा। स्थापित करने का मतलब यह है कि उनकी सॉफ्ट लैंडिंग कराई जाएगी। सवाल यह भी है आपके सामने कि ये सॉफ्ट लैंडिंग क्या होता है, अभी उसके बारे में बात करेंगे, तब तक यहाँ पर जो बातें हैं उनको समझ लेते हैं। जो लैंडर और रोवर है दोनों चौदह दिनों तक ये कार्य करेंगे, अर्थात जो इनको कार्य दिया गया है अध्ययन का, वो सभी कार्य चौदह दिनों में ये पूरा करेंगे। साथ ही साथ इसी से महत्वपूर्ण जुड़े हुए पक्ष ये हैं कि जो प्रक्षेपण यान है एल वी एम अर्थात लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री की बात की जा रही है, या इसे G S L V M K three भी कहा जाता है। फिलहाल आप ये समझिए, इसके बारे में हम एक सीरीज़ के माध्यम से आपको बताएंगे कि कैसे कैसे जो लॉन्च व्हीकल है जैसे P S L V, G S L V इत्यादि, ये जो चरणबद्ध तरीके से, जैसे आप मोबाइल के बारे में बात करते हैं कि मोबाइल एक अलग-अलग जनरेशन के हिसाब से डेवलप होती होती जा रही है, उसी तरीके से जो ये लॉन्च व्हीकल हैं, व्हीकल से ही आप समझ रहे हैं कि व्हीकल किसी चीज़ को ले करके जाने का काम करता है। आप ये कहते हैं आप किस व्हीकल से आ रहे हैं, तो व्हीकल आपको एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है। उसी तरीके से जो ये लॉन्च व्हीकल हैं ये भी ले जाने का काम कर रहे हैं उन उपग्रहों को। तो यहाँ पर देखें जो रॉकेट है एल वी एम अर्थात लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री, ये भारत का सबसे भारी प्रक्षेपण यान है। सबसे भारी प्रक्षेपण यान का मतलब यह है कि ये सबसे ज़्यादा वजनी जो प्र-, जो उपग्रह हैं इनको ये लॉन्च कर सकता है, अर्थात जहां पर इसे लॉन्च करना है वहां तक ये भेज सकता है। यहाँ देखिए इसे, इसे दूसरे नाम से भी जाना जाता है जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। इसका विकास किसने किया है, तो जो भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी है ISRO, इंडियन स्पेस रिसर्च के क्षेत्र में और रिसर्च करने वाली जो ऑर्गेनाइजेशन है ISRO की बात हम कर रहे हैं, उसकी बात की जा रही है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन भी आप कहते हैं। भारी लिफ्ट प्रक्षेपण यान ये जो है ये तीन चरणों वाला है। जो मैंने कहा कि तीन चरणों में इसके अगर आप देखेंगे तो ठोस, द्रव, गैस इत्यादि, ये तीन चरण वाले कौन से होते हैं, जैसा कि मैंने कहा कि इसको बाद में हम अगले सीरीज में बताएंगे तो वो हम कवर करेंगे। अच्छा, <clears throat> ये जो आपका मेन हिस्सा है ये जाएगा और ये अपना काम करेगा, ये आपको दिखाया जा रहा है। अब यहीं पर तुलनात्मक रूप से देख लेते हैं कि जो 2019 में किया गया था चंद्रयान 2, जिसे लॉन्च किया गया था, जिसे आंशिक रूप से असफल माना गया। मैं यहाँ पर कह रहा हूँ कि आंशिक रूप से असफल माना गया, तो आंशिक रूप से असफल क्यों माना गया अभी थोड़ी देर में इसको भी समझ लेंगे, फिलहाल यहीं पर समझ लेते हैं, फिर हम आगे बात करते हैं। दरअसल जब इसे लॉन्च किया गया था तो जो वहाँ पर लैंडर और रोवर था, लैंडर से हमारा संपर्क टूट गया था और टूटने की वजह से जो कुछ भी हम वहाँ पर प्रतिक्रिया करने वाले थे, जो कुछ भी कमांड देने वाले थे, वो हम नहीं दे पाए। इसकी वजह से जो चंद्रमा की पिछली सतह पर, अर्थात जिसे डार्क साइड कहते हैं, उस डार्क साइड पर वो जैसे ही चंद्रमा की सतह पर पहुंचने वाला था, उसे कुछ किलोमीटर की ऊंचाई पर ही या दूरी पर आप कह सकते हैं हमारा उसे संपर्क टूट गया। चूंकि हम यहाँ से उसको कमांड दे रहे हैं तो हम उसको कमांड नहीं दे पा रहे थे, इसलिए उसकी सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाई। तो जो सॉफ्ट लैंडिंग वाला हिस्सा था केवल वो फेल हुआ था, बाकी जो हमारा चंद्रयान 2 था वो सफल रहा था, पूर्णतः सफल रहा था। तो यहाँ पर देखें जो इसके एक एक जो कंपोनेंट की बात की गई है, यहाँ पर ऑर्बिटर की बात करें तो ये टोटल कितना दो हज़ार तीन सौ उन्यासी किलो वजनी है। साथ ही साथ इसकी बात करें तो ये 2145 किलोमीटर किलो वजनी है। यहाँ पर ऑर्बिटर की बात की जा रही है, लैंडर की बात की जा रही है तो 1171 केजी। साथ ही साथ यहाँ पर देखेंगे रोवर की बात की जा रही है 27 केजी 500 ग्राम है। यहाँ पर टोटल पेलोड की बात की जा रही है, टोटल जो वजन है, देखिए पेलोड का मतलब कई बार इसे अलग-अलग संदर्भ में इस्तेमाल किया जाता है, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वजन के संदर्भ में, तो यहाँ पर 3850 किलो पेलोड ये ले जाने में सक्षम है, ले जाया गया था। <clears throat> टोटल की बात की जा रही है। इसके लिए ये कहा गया था कि 1 ईयर, साथ ही साथ 7 ईयर के लिए भी बात कही गई थी। लैंडर और रोवर 1 लॉन्च डे की बात हुई थी। साथ ही साथ यहाँ पर इससे संबंधित जो अन्य बातें थी, अर्थात डे, डे टू मून, वहाँ पर कब कब ये कितना समय लगाएगा, तो उसके लिए निर्धारित किया गया था कि अर्थ के अराउंड जो सैटेलाइट जाएगी वो सैटेलाइट क्या करेगा, तो 23 दिन लगाएगा अर्थ के अराउंड घूमने में और अर्थ की कक्षा में घूमेगा और उसके बाद ये जाएगा। टुवार्ड्स मून की बात की जा रही है, अर्थात मून के आसपास मून का ये चक्कर कितने समय तक लगाएगा, तो 7 दिन तक, और अराउंड मून की बात की जा रही है तो यह 13 दिन में वहां पर पहुंचने वाला था। टोटल जो इसमें समय लगने वाला था वो हमने निर्धारित किया था कि 48 दिन लगेगा। लेकिन यह जो हिस्सा था केवल वह वाला हिस्सा, अर्थात लैंडर और रोवर वाला हिस्सा, वो हमारा फेल हुआ था। अब यहाँ पर बात कर लें, उसके कंपैरिजन में हम देख रहे हैं कि जो रोवर है 26 केजी है, टोटल जो पेलोड है टोटल 3900 किलोग्राम है। यहाँ पर आप देखेंगे 3850 किलोग्राम, ये ज़्यादा वजनी है, इसीलिए कहा गया है कि यह हैवी लॉन्च व्हीकल है।
टोटल जो बताया गया है कि यहाँ पर लो, जो लैंडर है और रोवर है टोटल इनको कहा गया है कि वन डे, और वही सारी चीज़ें बताई गई हैं। इसमें जो हमने निर्धारित किया है कि यह 42 दिनों में अपने कार्य को पूरा करेगा, अर्थात जो यहाँ पर दिखाया गया था कि 48 डेज, उससे काफ़ी कम यहाँ पर समय बताया गया। अब ये तुलनात्मक रूप से आपने देख लिया। देखने के साथ साथ अब यहाँ पर बात ये होती है कि लैंडर का नाम क्या है, तो लैंडर का नाम जो पहले रखा था हमने वही रखा है, अर्थात जो विक्रम साराभाई जो स्पेस के क्षेत्र में बहुत उन्होंने काम किया था भारत में, उन्हीं को समर्पित है और उन्हीं के नाम पर विक्रम रखा गया है। रोवर का नाम प्रज्ञान रखा गया है। लागत इसकी अर्थात इस पूरी परियोजना की जो लागत है 600 करोड़ बताई गई है। अब इसके बारे में समझ लेते हैं, ये जो पूरा है इसको समझना जरूरी है। ये इन इंटीग्रेटेड मॉड्यूल है। इंटीग्रेटेड का मतलब जुड़ा हुआ, सबको सम्मिलित करते हुए आप देखेंगे तो ये पूरा हमारा सैटेलाइट ऐसे समझ लीजिए। अब ये सैटेलाइट क्या हुआ कि जब यहाँ से हम इसको लॉन्च किए, लॉन्च करने के बाद इसका जो अगला हिस्सा था ये गया, इसी में सारी चीज़ें थी। यहाँ पर लैंडर भी, लैंडर भी है और रोवर भी है। जब ये सतह पर वहाँ पहुँचता है, अर्थात चंद्रमा की सतह पर पहुँचने वाला होता है, तो वहाँ पर इस हिस्से से जो लैंडर जो मॉड्यूल है और प्लस रोवर है वो अलग हो जाते हैं और इनको यहाँ पर लॉन्च कर दिया जाता है। लॉन्च करने के बाद यह अपना काम करते हैं। तो ये काम कैसे करते हैं इनको थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। मान लीजिए ये वाला हिस्सा जो है, आप ऐसे समझ लीजिए, ये वाला हिस्सा है, ये ये हमारा लेकर के गया है और इसी में सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर ले जाने के बाद इसमें से जो लैंडर है, ठीक है, लैंडर अलग हो गया। अब लैंडर को मान लेते हैं ऐसे, एक लैंडर ऐसे मान ले रहे हैं, ये इसके पैर हैं, ठीक है। इस लैंडर में ही यहाँ पर रोवर रखा हुआ है, रोवर यहाँ पर रखा हुआ है। जैसे ही सतह पर इसकी सॉफ्ट लैंडिंग होगी, सॉफ्ट लैंडिंग होने के बाद यहाँ से जो ये आप देख रहे हैं, इसको कह रहे हैं कि हम ये रोवर है, ये रोवर उसमें से निकलेगा और निकलने के बाद सतह पर अध्ययन करेगा। जो इसको जिम्मेदारी दी गई है, इसमें कैमराज लगे हैं, इसमें आ, पैनल लगे हैं सिग्नल के लिए, लगभग सारी चीज़ें जिससे हम चंद्रमा की सतह के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, सब कुछ यहाँ पर लगा हुआ है। रोवर का मतलब आप एक, एक ऐसे छोटा रोबोट समझ लीजिए, एक छोटा व्हीकल समझ लीजिए जिसमें इंसान की आवश्यकता नहीं है। इसको हम पृथ्वी से, अपने केंद्र से इसको संचालित करेंगे, इसे कमांड देंगे और जिधर जिधर हम ले जाना चाहेंगे, जिस सतह का अध्ययन हम करना चाहेंगे, कैमरे के माध्यम से सिग्नल ये इसको देगा, अर्थात ये किसको देगा तो जो लैंडर है उसको देगा और लैंडर सैटेलाइट को देगा और सैटेलाइट के माध्यम से फिर हमें जानकारी मिलेगी। तो उस हिसाब से हम चंद्रमा की सतह का अध्ययन कर पाएंगे कि दरअसल वहाँ पर पानी है, कौन सी वस्तु है, कौन सी वस्तु नहीं है, अगर है तो वहाँ पर प्रकाश कैसा है, प्रकाश के विकिरण की भी बात होगी, इत्यादि इत्यादि बातें हम यहाँ पर कर पाएंगे। तो अब यहाँ पर जो मैंने आपको बताया, ये जो पूरा ये लैंडर है, लैंडर का मतलब ही है कि वहाँ पर ले जाकर के लैंड करने वाला, ऐसे आप समझिए। तो इसकी पिछली बार की स्थिति और इस समय की स्थिति की तुलना कर लेते हैं। तो पिछली बार क्या हुआ था कि जब आप मान लीजिए कि ये चंद्रमा की सतह है, थोड़े समय के लिए मान लेते हैं ये चंद्रमा की सतह है, ठीक है, इसको हम चांद कह दे रहे हैं, ठीक, ये चांद है। यहाँ पर अब ये कैसे जाएगा, तो ये कुछ इस प्रकार से जाएगा। थोड़े समय के लिए मान लीजिए ये हमारी अर्थ है, अर्थ जब हम इसे लॉन्च करेंगे तो लॉन्च करने के बाद यह स्थिति कुछ इस प्रकार से होगी कि यह चंद्रमा की कक्षा ऐसे इसकी परिक्रमा करेगा, लगातार ऐसे इसके कक्ष में ये घूमेगा। घूमने के बाद अब ये यहाँ से जाएगा, अर्थात ये फिर ऐसे चंद्रमा के ये चक्कर लगाएगा और चंद्रमा के चक्कर लगाने के बाद यहाँ पर जाकर के ये उतर जाएगा। उतरेगा कैसे, इसी को कह रहे हैं कि सॉफ्ट लैंडिंग है। सॉफ्ट लैंडिंग का मतलब ये है कि जब ये स्पीड से जाएगा, पूरा सैटेलाइट जाएगा, तो ये सैटेलाइट इसमें से लैंडर को अलग करेगा। लैंडर क्या होगा, इसको हम इसकी सतह पर आसानी से, मतलब धीरे धीरे जैसे ही यहाँ पर जाएगा, चूंकि इसकी स्पीड अधिक होगी तो स्पीड अधिक होगी तो सतह पर जाकर के उसी स्पीड से गिरेगा। तो इस स्पीड को कम करने के लिए यहाँ पर जो आपने देखा होगा, पर इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, इसकी आवश्यकता इसलिए है कि चांद पर जो ग्रेविटी फोर्स है या गुरुत्वाकर्षण बल जिसे कहते हैं वो कम है। तो गुरुत्वाकर्षण बल अगर कम होगा तो यहाँ पर सोचिए ये एक सतह है, यहाँ पर कोई सामान गिर रहा है, तो गिरने का मतलब जितनी तेजी से गिरेगा उतनी तेजी से ये उछलेगा। उछलने का मतलब ये है कि इसमें जो इंस्ट्रूमेंट हैं सब खराब हो जाएंगे। तो इन इंस्ट्रूमेंट को हमें सुरक्षित रखना है और सुरक्षित रख करके इनका प्रयोग करना है। प्रयोग करने के लिए ही हमने सॉफ्ट लैंडिंग की प्रक्रिया को अपनाया है और सॉफ्ट लैंडिंग का हमने उद्देश्य रखा है। तो यहाँ पर समझें कि यहाँ गुरुत्वाकर्षण बल अगर होता और पृथ्वी के समान होता तो जैसे ही कोई सामान यहाँ पर गिरता, तेजी से गिरता जरूर, लेकिन गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से ज़्यादा तेज वो उछलता नहीं, तो ये उछलता नहीं तो ये खराब नहीं होता। अब इसी को कंट्रोल करने के लिए हमने क्या किया है कि यहाँ पर इसकी सॉफ्ट लैंडिंग कराने के बारे में सोचा है और सॉफ्ट लैंडिंग हो जाएगी तो इसके बाद यहाँ से ये जो पूरा लैंडर है इसमें से जो रोवर रखा है इसको बाहर निकालेंगे, अर्थात इसको हम बाहर निकालेंगे और ये फिर चंद्रमा की सतह पर जा कर के अध्ययन करेगा कैमराज के माध्यम से, जितने भी इंस्ट्रूमेंट लगे हैं उन इंस्ट्रूमेंट के माध्यम से अध्ययन करके फिर ये देगा रोवर लैंडर को और लैंडर देगा सैटेलाइट को, सैटेलाइट के माध्यम से हमें सूचनाएं मिलती रहेंगी। तो ये पूरी प्रक्रिया इसके बारे में हम लोगों ने समझ लिया। अच्छा, अब बात ये होती है, ठीक है, ये तो बातें समझ में आ गई। अब यहाँ पर देखें इसका उद्देश्य क्या है, सुरक्षित और सॉफ्ट लैंडिंग, ये आपने समझ लिया, इसका प्रदर्शन करना। अर्थात अगर हम सॉफ्ट लैंडिंग कराने में सफल हो जाते हैं तो दुनिया के सामने हम ये कीर्तिमान स्थापित कर पाएंगे कि हमने चंद्रमा की डार्क साइड में जहाँ पर कोई देश नहीं करा पाता, हमने वहाँ पर सॉफ्ट लैंडिंग कराई है और ये हमारी बहुत बड़ी उपलब्धि होगी अंतरिक्ष के क्षेत्र में। ठीक है, और क्या प्रदर्शित करना है? अंतर्ग्रही मिशनों के लिए आवश्यक नई प्रौद्योगिकी। अगर हम ये कर पा रहे हैं, सॉफ्ट लैंडिंग कर पा रहे हैं, अर्थात हमारी प्रौद्योगिकी मजबूत है, प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हमने अच्छा काम किया है, तो वैश्विक प्रौद्योगिकी को हम बता, अपनी प्रौद्योगिकी को बता पाएंगे, वैश्विक स्तर पर बता पाएंगे कि हमने ऐसा किया है, भारत ने अंतरिक्ष के क्षेत्र में ये काम कर दिखाया है। साथ ही साथ रोवर की बात करें, चंद्रमा पर ये घूमते हुए इसको हम प्रदर्शित करेंगे कि ये चांद पर घूम रहा है, यही वो रोवर है, ये चांद पर घूम रहा है और अध्ययन कर रहा है। हम दुनिया को दिखा पाएंगे और विश्वास दिला पाएंगे कि केवल हम धर्म के क्षेत्र में नहीं, हम केवल अन्य क्षेत्रों में नहीं, बल्कि हम साइंस के क्षेत्र में भी आगे हैं। अच्छा, साथ ही वैज्ञानिक प्रयोगों का हम संचालन कर पाएंगे और संचालन करने का मतलब यह है कि जो 2021 में हमने 104 सैटेलाइट लॉन्च किए थे, उसी तरह से फिर हमारा जो एंट्रिक्स है, अर्थात ISRO का जो, ISRO की जो वाणिज्यिक शाखा है, उसका बड़े पैमाने पर प्रयोग कर पाएंगे और विश्व में एक कीर्तिमान स्थापित कर पाएंगे। तो ये जो दिया गया है, यहाँ पर देखिए, यहाँ से ये पृथ्वी की सतह है, पृथ्वी, पृथ्वी के चारों तरफ ये चक्कर लगाएगा, चक्कर लगाने के बाद यहाँ पर गया और ये round and round, round and round के बाद ये यहाँ पर आता है और यहीं से फिर अध्ययन करना शुरू कर करेगा, जो हमने सॉफ्ट लैंडिंग की बात की। तो इस तरह से इस ये मार्ग का पालन करेगा। ठीक है, आगे बढ़ें तो चंद्रमा की सतह पर चंद्रयान-3 का कार्य क्या है? तो ये अध्ययन करेगा। किस चीज़ का अध्ययन करेगा? चंद्रमा पर पड़ने वाली रोशनी का अध्ययन करेगा। कहा जाता है कि जो सूर्य का प्रकाश है उसी से प्रकाशित होता है चंद्रमा, तो उसकी बात होगी कि ये उसका अध्ययन करेगा। जो रेडिएशन है वहाँ पर विकिरण कैसा होता है उसका अध्ययन कर पा करेगा। साथ ही चंद्रमा की थर्मल कंडक्टिंग जो स्थिति है, कंडक्टिविटी, उसका अध्ययन करेगा। अब सवाल यह है कि कंडक्टिविटी क्या होती है, जिसे ऊष्मा चालकता भी कहा जाता है। अर्थात ऊष्मा चालकता पदार्थों का वह गुण है जो दिखाती है कि पदार्थ से होकर के ऊष्मा आसानी से प्रवाहित हो सकती है या नहीं हो सकती है। तो ये इसका भी अध्ययन करेगा। वहाँ पर तापमान कैसा है उसका अध्ययन करेगा। प्लाज्मा के जो घनत्व है उसका अध्ययन करेगा, उसमें बदलाव कैसा होता है उसका अध्ययन करेगा। भूकंप और कैसे आता है और कितने वहां पर आते हैं इसका अध्ययन करेगा, अर्थात चंद्रमा पर। और मिट्टी में जो मौजूद तत्व हैं उनका अध्ययन करेगा और अध्ययन करने के बाद हमारे पास डेटा आएगा। तो इस आधार पर हम चांद पर जाकर के फिर ज़मीन भी खरीद सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखें, चांद के पार चलें, आप लोगों ने गाना भी सुना होगा, तो धीरे धीरे वो हमारे सपने भी पूरे हो पाएंगे। ठीक है, क्यों अन्य चांद मिशनों से अर्थात चंद्र मिशनों से अलग है ये चंद्र मिशन 3, तो इसके बारे में देख लेते हैं। अन्य देशों के चांद पर जो यान गए हैं उनकी जो लैंडिंग हुई है वो उत्तरी ध्रुव पर हुई है, लेकिन जो चंद्रयान-3 है चांद के दक्षिणी हिस्से पर यह लैंड करेगा, जिसे चांद का डार्क साइड भी कहा जाता है या चंद्रमा का दक्षिणी हिस्सा, इसे हम डार्क साइड ऑफ मून भी कहते हैं, क्योंकि यह भारत अर्थात पृथ्वी जो है उसके संपर्क में नहीं आता तो उसके पिछले हिस्से में क्या है वो हमें नहीं दिखाई देता, अर्थात वो काला दिखाई देता है, इसीलिए इसे डार्क साइड कहा जाता है। पृथ्वी के सामने नहीं आने की वजह से कहा जाता है। तो ये वाला हिस्सा आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमें, हमने करने का लक्ष्य निर्धारित किया है, तो इसलिए ये महत्वपूर्ण है। चंद्रयान मिशन वन की बात करें तो चंद्रमा के लिए भारत का यह पहला मिशन था। इसे लॉन्च कब किया गया था? अक्टूबर 2008 में श्रीहरिकोटा से ही लॉन्च किया गया था। इसका कार्य यह था कि ये चंद्रमा की केवल परिक्रमा करेगा। मान लीजिए ये चांद है, चांद सबके होते हैं, वो अलग-अलग बात है, आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो ये चांद है, केवल इसकी परिक्रमा करना इसका उद्देश्य रखा गया था, परिक्रमा करा किया। और पानी के जो अणु हैं, अणु का मतलब सबसे छोटे कण, उसका अध्ययन करने के लिए, खोज करने के लिए इसे लॉन्च किया गया था। साथ ही साथ चंद्रयान टू की बात करें तो लॉन्च इसे 2019 में किया गया था। दूसरा चंद्र मिशन भी कहा जाता है। जो लैंडर विक्रम था, लैंड होने से पूर्व ही हमारा संपर्क समाप्त हो गया, अर्थात हम सॉफ्ट लैंडिंग जो चाहते थे वो नहीं करा पाए। और सॉफ्ट लैंडिंग नहीं कराने की वजह से जो कहा जाता है, कई बार हम आम बोलचाल की भाषा में बोल देते हैं कि हमने इसे फेल कर दिया, अर्थात ये चंद्र मिशन दो जो था वो हमारा फेल हो गया। दरअसल फेल नहीं हुआ था, हमारा केवल सॉफ्ट लैंडिंग वाला हिस्सा फेल हुआ था। ISRO के बारे में भी समझना है, ISRO क्या है? तो ISRO भारतीय, जिसे हम कहते हैं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, इसका पूरा नाम है। भारत की ये अंतरिक्ष एजेंसी है। इसकी स्थापना 15 अगस्त 1969 में किया गया था, या गठन कह लीजिए, स्थापना कह लीजिए। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है। इसका उद्देश्य यह है कि विभिन्न जो राष्ट्रीय आवश्यकताओं के लिए अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी है उसका विकास करे, अनुप्रयोग करे, उपग्रहों को और अपेक्षित कक्षाओं में स्थापित करे। साथ ही साथ ये जो एजेंसी है, अर्थात मैंने बात किया ISRO के बारे में, तो P S L V, G S L V इत्यादि जो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल हैं उनका भी विकास करने का काम करती है। तो आज के सेशन में मेरे साथ इतना ही। अगली क्लास में हमारी मुलाकात होगी। अगर आपको ये सेशन पसंद आया तो आप लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। हमें आपकी प्रतिक्रियाओं का इंतजार रहता है। Thank you, thank you for watching.